Hello everyone, this is Anjali और स्वागत है आपका मेरे चैनल Learn With Anjali में। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UGC NET paper 1 की यूनिट नंबर 4 communication, और communication में आज हम डिस्कस करेंगे 4 S of effective communication. As you all know कि हमने Effective Communication ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है और अब हम बात करते हैं कि communication को इफेक्टिव बनाने के लिए हम किन किन चीज़ों को, किन किन बातों का ध्यान रखें, तो उसके लिए हम 4 एस लेके आए हैं। देखेंगे वीडियो में 4 एस। उससे पहले जानते हैं आज की थॉट क्या है। आज की हमारी थॉट है don't compare your chapter 1 to someone else chapter 20। We tend to, human tendency होती है कि we tend to compare our self. अब सपोज करो कि, uh, आप ugcnet की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वहीं देख लीजिए कि मुझसे तो अभी तक यूनिट फर्स्ट ही कंप्लीट नहीं हुई, टीचिंग एप्टीट्यूड ही कंप्लीट नहीं हुए, और उसने तो देखो पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट भी कंप्लीट कर लिया, मेरे तो इतने कम मार्क्स आ रहे हैं, वो देखो कितना पढ़ता है, उसको देखो वो कितना आगे बढ़ चुका है, उसका जे आर एफ भी हो गया, मेरा अभी तक नेट भी नहीं हुआ। तो we tend to compare our self in her aspect में हम कंपेयर करते हैं, चाहे वो सक्सेस हो, मनी हो, ब्यूटी हो, फाइनेंस हो, या फिर फैमिली हो, रिलेशनशिप्स हो, तो वो चीज़ हमारी आती है। अब हम ये भूल जाते हैं कि हमारी पर्सनैलिटी, हमारी लाइफ, हमारी जर्नी और हमारे स्ट्रगल्स अलग है, क्योंकि हर इंसान अलग होता है ना, वेरिएशंस होते हैं। तो उसका, उसकी जो लाइफ है, उसकी जो स्ट्रगल्स हैं, उसका जो लेवल ऑफ एजुकेशन है, उसकी जो चीज़ें हैं वो अलग हैं। सो, हो सकता है कि आपका चैप्टर 1 चल रहा हो, उसका चैप्टर 20 चल रहा हो। सो, हम सिर्फ जो दिखता है उसे देखते हैं। So we tend to focus on our self mainly, और हमें अपने आप को अपलिफ्ट, अपलिफ्ट करना चाहिए, बिकॉज चैप्टर 1 चैप्टर 20 से कैसे मैच करेगा, मतलब ठीक है ना। तो आपको अपने, बातों, अपनी चीज़ों पर ध्यान देके अपने आप को इम्प्रूव करना चाहिए रादर देन कि सबसे कंपेयर करने के, क्योंकि अगर आप सबसे कंपेयर करोगे तो आप किसके जैसे बनोगे, आप ना खुद के जैसे रहोगे ना सामने वाले जैसे बन पाओगे, तो इससे आप अपनी आइडेंटिटी भी खो दोगे। सो थॉट अगर मैं ज़्यादा एक्सप्लेन करूँगी तो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, फिर हमारी वीडियो कंप्लीट नहीं हो पाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और 4 एस ऑफ communication के बारे में पढ़ते हैं कि हमारे 4 एस क्या हैं communication में। That is shortness, simplicity, strength और सिंसियर एंड सिंसियरिटी। तो क्यों किए जाते हैं ये यूज़? एक्चुअली जो Effective Communication है उसको इफ़ेक्टिव बनाने के लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, तभी वो प्रभावी होती है, एक तरीके से कारगर होती है, अपना काम कर पाती है। हम जो, हमारा जो मोटिव है, अपने आइडियाज़, अपने फैक्ट्स, अपनी इन्फॉर्मेशन को रिसीवर्स के माइंड तक पहुंचाना सही तरीके से, और वो मिस इंटरप्रेट भी ना करे उसे, उसके लिए हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। तो communication में हमने इस तरीके से इनको, अगर हम एक ही वर्ड से किसी चीज़ को रख देते हैं, लाइक हम जैसे हमने फोर एस दिया तो इसमें शॉर्टनेस है, सिंप्लिसिटी, स्ट्रेंथ, सिंसियरिटी, तो ये सब एस से हैं, तो ये याद रखना बहुत ईजी हो जाता है और जो सेंडर है वो अपने दिमाग में इन चीज़ों को आसानी से रख सकता है और अपनी communication को इम्प्रूव कर सकता है। ये फोर एस जो हैं वो दोनों communication में यूज़ हो सकते हैं, चाहे वो वर्बल हो, सॉरी रिटन हो या ओरल हो। और उसके साथ साथ communication किसी भी लेवल पे हो रही हो या communication किसी भी लाइक लेवल पे हो रही हो या फिर किसी भी एरिया में या किसी कॉन्टेक्स्ट में हो रही हो। जैसे सपोज़ करो कि आप कॉन्फ्रेंस रूम में हो या फिर आप क्लासरूम में हो या आप एक टीचर हो या आप स्टूडेंट हो या आप लाइक फॉर्मल कम्युनिकेट कर रहे हो, किसी भी तरीके से ये सब में कारगर है अगर आपको अपनी communication को इफ़ेक्टिव प्रभावी बनाना है तो। तो जानते हैं इनके बारे में। जैसे कि सबसे पहला है हमारा शॉर्टनेस। तो शॉर्टनेस से पता चल रहा है इसके वर्ड से ही कि आपकी जो कम, जब वाइल कम्युनिकेटिंग, जब आप कम्युनिकेट कर रहे हो तो आपका मैसेज जो है, आपकी जो बात है, आपकी जो फैक्ट इन्फॉर्मेशन है, जो भी आप देना चाहते हैं उसको घुमाइए फिराइए मत, उसको टू द पॉइंट रखिए, उसको शॉर्ट रखिए। इससे पहले जब हमने पढ़ा था तो हमने एनकोडिंग के बारे में पढ़ा था। तो एनकोडिंग इसी चीज़ पर फोकस करता है कि आप अपने मैसेज को कुछ इस तरीके से एनकोड करिए, कुछ इस तरीके से बनाइए, इस तरीके के इस तरीके की चीज़ों को आप यूज़ करिए, चाहे वो सिंबल्स हों, चाहे वो कोई भी इंफॉर्मेशन हो, आप अपने मैसेज को बेस्ट से बेस्ट बनाइए, टू द पॉइंट बनाइए, शॉर्ट बनाइए, ताकि जब आप उसे रिसीवर तक पहुँचाएँ तो वो बेस्ट हो। अच्छा, एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो कि आपको कोई आ, सामान बेचना है, तो आप उस सामान को देखते हैं ना कि वो टूटा हुआ ना हो, वो क्लीन हो, वो अच्छा दिखे। जिस शॉपकीपर कोई सामान बेचता है तो अपने प्रोडक्ट की बहुत तारीफ़ करता है, वो अच्छा दिखे, वो बिल्कुल वेल मेंटेन्ड हो, तो सारी चीज़ों का ध्यान रखता है, तभी तो सामने वाला जो रिसीवर है या एक कस्टमर है वो उसे खरीद खरीदेगा, उसे उसमें इंटरेस्ट आएगा। तो सेम वही same goes with our communication. तो हमारी communication के साथ भी यही होता है। आपका आपका जो मैसेज है वो फ्लडेड नहीं होना चाहिए, हाई साउंडिंग वर्ड से वो फ्लडेड नहीं होना चाहिए। मान लो कि आप जो है आ, सामने वाले को कोई बात बताना चाहते हो and you are keep continuously keep using technical word, सामने वाले को वो चीज़ समझ ही नहीं आ रही। इससे क्या होगा कि आपको फील हो रहा है कि हाँ आप बहुत लाइक फैंसी दिख रहे हो, अच्छे दिख रहे हो, आप टेक्निकल वर्ड्स का यूज़ कर रहे हो, लेकिन आपका जो मोटिव है ना कि सामने वाले को बात समझ आए, वो पूरा नहीं हो पाएगा, फीडबैक नहीं आ पाएगा वहाँ से। अब हमारा communication का मतलब क्या होता है? टू मेक थिंग्स कॉमन। याद करिए हमने पहली वीडियो में पढ़ा था टू मेक थिंग्स कॉमन। अब चीज़ों को कॉमन बनाना हमारा मोटिव है कि जो हमने बोला है वही उसको समझ आए। अब वो उसको समझ आया ही नहीं है, आपके टेक्निकल वर्ड्स के चक्कर में, आपके हाई साउंडिंग वर्ड्स के चक्कर में उसको समझ ही नहीं आया मैसेज कि आप बोलना क्या चाहते हो, तो communication ही नहीं हुई ना। वो जो एक्सट्रैक्ट है, जो हम communication पढ़ते हैं, वो communication हुई ही नहीं, संवाद हुआ ही नहीं, वार्तालाप हुआ ही नहीं।
तो वो चीज़ है, you have to keep your message short and very simple, concise, ताकि ईजिली आपके रिसीवर को वो चीज़ क्लियर हो जाए कि आप क्या कहना चाहते हैं। So this is one S. Second one, second one is simplicity. तो simplicity is terminologies and concepts easier to understand. आपके जो, वही जैसे मैंने बताया, आपने कंसाइज कर दिया मैसेज को, आपने शॉर्ट भी कर दिया मैसेज को, बट आपका जो मैसेज है, आपका जो इन्फॉर्मेशन है, आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सिंपल हो। आपका जो, आप जो चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, आप जो टर्म्स का यूज़ कर रहे हैं, चाहे आप कोई भी लैंग्वेज यूज़ करें वो अंडरस्टैंडेबल हो। आप जो टर्म्स यूज़ कर रहे हैं, जो वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, वो ज़्यादा टेक्निकल ना हो, वो ईजी हो। अब एक सिंपल सा और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि आप कोई बुक पढ़ रहे हैं और आपको कोई ऐसा टॉपिक पढ़ना है, आप UGC NET की कोई बुक पढ़ रहे हैं या किसी भी टॉपिक पर आप कोई बुक पढ़ रहे हैं और आपको वो टॉपिक बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है और आप बुक ओपन करके बैठे कि ताकि आपको वो टॉपिक समझ आ जाए। अब उस बुक में वो इतनी टेक्निकल टर्म्स दी हुई हैं और वो लैंग्वेज ऐसी दी हुई है कि आपके पल्ले ही नहीं पड़ रही, आपको समझ ही नहीं आ रही कि बोलना क्या चाहता है। सो, वहाँ पे आपको वो टॉपिक समझ आएगा ही नहीं, और जब टॉपिक समझ नहीं आएगा you get frustrated कि मैंने ओपन ही क्यों की है, और आपको लगेगा कि यार ये शायद ज़्यादा हार्ड होगा टॉपिक, इस वजह से मुझे समझ नहीं आ रहा है। तो ये सब चीज़ें होती हैं कि आप जो टर्मिनोलॉजीज यूज़ करो, आपका मेन मोटिव है अपनी बात को सामने वाले को समझाना या उसे बताना, उसे एक तरीके से उस तक कन्वे करना। अब टर्म्स आप ऐसे यूज़ करो, कॉन्सेप्ट्स आप ऐसे यूज़ करो कि ईजी से ईजी आप यूज़ करो, उसको चीज़ समझ आ जाए। नेक्स्ट हमारा जो एस है that is strength. So strength of communication क्या करता है? स्ट्रेंथ ऑफ communication का मतलब है कि आपका जो कंटेंट है, आपका जो बात है, आपका फैक्ट, इन्फॉर्मेशन, आइडिया, जो भी वो चीज़ है, उसमें स्ट्रेंथ होनी चाहिए, उसमें दम होना चाहिए, उसमें ताकत होनी चाहिए। मतलब कि जब सेंडर कोई आइडिया लेके आया है, जब सेंडर कोई बात बोल रहा है, he himself believe in that message that he is about to transmit. There is a bound to be strength and conviction in whatever he tries to state. ये कहने का इसका मतलब ये है कि जब आप कोई बात बोल रहे हैं, जब आप कोई मैसेज ट्रांसमिट कर रहे हैं, तो उसमें दम हो बात में, यानी कि आप उस बात पर खुद भी विश्वास करो, आप खुद विश्वास कर रहे हो, आप तब उसे सामने वाले को बोलो। ऐसा नहीं है कि आप झूठ फैला रहे हो, आप कोई झूठ बात बोल रहे हो, नहीं तो आपके communication में, आपके फेशियल एक्सप्रेशन में, आपके जेस्चर्स में शो होगा और आप झूठे दिखोगे और आपकी बात पर विश्वास नहीं कर पाएगा कोई। सेकेंड नेक्स्ट थिंग इज, अब जब आप कोई सही बात बोलोगे, अब जब आपकी communication जब आप कर रहे हो, आपके मैसेज में स्ट्रेंथ होगी, तो वो रिसीवर तक जाके एक इम्पैक्ट भी डालेगी। आपका जो मकसद है इन्फॉर्मेशन पहुंचाना, वो इन्फॉर्मेशन पहुंचेगी और रिसीवर के बिहेवियर में चेंज लाएगी और एक तरीके से उस तक उसका प्रभाव होगा। लेकिन अगर आपके मैसेज में दम ही नहीं है, आप बोले जा रहे हो, कुछ भी बोले जा रहे हो, जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल आप कोई बात बता रहे हो, दैट इज़ सपोज करो आप इंडिया के सेंसस के डेटा, सेंसस डेटा के बारे में बता रहे हो, जनसंख्या डेटा के बारे में बात बता रहे हो, या किसी भी और चीज़ के बारे में आप डिस्कस कर रहे हो और आपके पास उससे रिलेटेड आप बोले जा रहे हो, बोले जा रहे हो, लेकिन आप उससे रिलेटेड कोई भी डेटा आपके पास नहीं है, कोई सबूत आपके पास नहीं है, तो आपकी बात को लोग सुनेंगे नहीं, कोई इंटरेस्ट उन्हें नहीं आएगा कि ये कोई रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन बता ही नहीं रहा है, तो मन गढ़ंत कहानियाँ बता रहा है। जैसे आप कोई एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम लें, आप एग्ज़ाम पेपर जब होता है आंसर शीट में आप आंसर लिखते हो, मान लो कोई लॉन्ग आंसर है तो आप आंसर शीट में आंसर लिखते हो। जो आप लिखते हो तो आप अगर कहानियाँ बनाते रहो, फिगमेंटल स्टोरीज क्रिएट करते रहो, आप ऐसे फैंटेसाइज कर रहे हो चीज़ों को और उसके बाद उसे फिगमेंटल बना के ऐसे लिख रहे हो लिख रहे हो, तो वहाँ पे जो एक तरीके से आपका एग्जामिनर है वो उसे चेक करते टाइम मज़ा नहीं आएगा उसे, उसे वो वहीं पे दो लाइन पढ़ते ही समझ जाएगा कि आपने स्टोरी क्रिएट की है, आप पढ़ के आए हो या आपने स्टोरी क्रिएट की है। क्योंकि जो इंसान पढ़ के आता है वो पूरा डेटा के साथ चीज़ों को रखता है, उसके पास पूरी जो बात होती है वो सटीक होती है और वो क्लियरली दिख जाता है कि उसने पढ़ा है। Same goes with your communication. अगर आपकी बात में दम होगा, आप उस पर विश्वास कर रहे हो, तो आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ उसे डिलीवर करोगे अपनी ऑडियंस तक। जब आप उसे डिलीवर करोगे तो डेफिनेटली वो वर्क करेगी आपकी ऑडियंस तक। So this is the strength of communication. Next one is sincerity. Sincerity is something कि आपका जो मैसेज है आप सिंसियर हो उसे लेके, आप बिल्कुल सीरियस हो उस मैसेज को लेके। आपका जो मैसेज है वो फेक नहीं होना चाहिए, वो ट्रू होना चाहिए। वो आपकी इन्फॉर्मेशन जो है वो फैक्ट और फिगर्स को लाइक डिनोट कर रही हो। आपका जो सेंडर है वो जेन्युइन होना चाहिए, आपका जो मतलब जो सेंडर है वो जेन्युइन होना चाहिए, वो सही इन्फॉर्मेशन लेके आना चाहिए, सीरियस, उसके अंदर एक सिंसियरिटी होनी चाहिए कि हाँ मुझे मेरी ऑडियंस को जो मैसेज देना है, जो बात उसे बतानी है वो सही हो और वो पूरी रिसर्च करके पूरे अच्छे से एनकोड करके उस चीज़ को लेके आए। अगर वो ऐसा है कि वो जेन्युइन है, वो ट्रू है, तो वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा उसके मैनर में जैसे वो कम्युनिकेट कर रहा है। आपका सेंडर जो है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, अगर उसका मैसेज सही है, अगर वो पूरी सिंसियरिटी के साथ उसे एनकोड करके लेके आया, अगर वो खुद उस बात पर बिलीव करता है, तो जब वो कम्युनिकेट करेगा वो उसकी बातों में रिफ्लेक्ट हो जाएगा, उसके मैनर ऑफ communication में वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो this is sincerity. So these are some, these are four S of communication. अब जैसे कि मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये सब चीज़ें तो एक दूसरे से रिलेट है। हाँ, जैसे कि अगर हम बात करें तो सिंसियरिटी, सिंसियरिटी समथिंग रिलेटेड कि आपका सेंडर जो है वो जेन्युइन हो, है ना। अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें तो this is something related to कि आपके कंटेंट में दम हो, वो ट्रू हो, वो फेक नहीं हो, उसमें डेटाज, उसमें फिगर्स हो, तो इस तरीके से। तो हल्का फुल्का ये बिल्कुल थोड़ा सा लग सकता है कि सिमिलर है, बट ये communication को इफ़ेक्टिव बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं ताकि आपकी इन सारी चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप प्रभावी होते हैं, एक आप अच्छे वक्ता होते हैं, आप अच्छे सेंडर होते हैं। एंड यस, जब बात रिसीविंग की आती है तो आप अच्छे रिसीवर भी होते हैं। तो while communicating please keep in mind these four S. ये एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि what are the four S of communication, नीचे आपको फोर एस दिए होंगे और कोई अदर आपको एस से कोई वर्ड दे दिया जाएगा, उसको आपको एलिमिनेट करना है। तो आप इन अच्छा, कम्युनि जब Effective Communication होती है तो फोर एस में under U G N T A U G C NET इन चार एस को ही रखा गया है। कोई भी अदर एस आप कोई भी अगर कोई अदर वर्ड है जो एस से बनता है उसको आप सही नहीं मानेंगे। इसमें शॉर्टनेस, सिंप्लिसिटी, स्ट्रेंथ और सिंसियरिटी, आपकी जो इन्फॉर्मेशन है क्या होगी, शॉर्ट होगी, सिंपल होगी, उसमें स्ट्रेंथ होगी और जो आपका सेंडर होगा वो सिंसियर होना चाहिए, आपकी जो इन्फॉर्मेशन है उसमें सिंसियरिटी होनी चाहिए। I hope you got my point. और वेट करिए मेरी नेक्स्ट वीडियो का। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे seven S of seven C's of communication. तब तक के लिए stay healthy, stay happy and wish you a very good luck for your exam, जिनके अपकमिंग एग्जाम्स हैं उनके लिए। Thank you.